हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप लोगों के बहुत सारे डाउट आए थे कि सर ये क्वेश्चन बताया जाए। बहुत से बच्चों ने पूछा हुआ था, पंकज सिंह ने पूछा था, उमाशंकर प्रजापति ने पूछा था, प्रिया शर्मा, अंजलि और सुधांशु, इस तरह के कमा मतलब कई बच्चों ने कमेंट किए थे। ये क्वेश्चन बताइए, find three rational number between one by four and one by two. तो बच्चों ये आपका डाउट मैं इसमें बता देता हूँ, आप ध्यान से पूरा एंड तक देखना। हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी समझ लें कि एक बटा चार व एक बटा तीन के बीच में तीन परिमेय संख्या निकालनी है। मतलब आपको थ्री परिमेय संख्या one upon four and one upon two के बीच में फाइंड करनी है। तो चलिए, सब हिंदी में ही मैं पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश में नहीं है, हिंदी में ही पढ़ाऊँगा। आपको दोनों फ्रैक्शन यानी दोनों भिन्न को ऐसे लिख लेना है। पहला वन बाई फोर था, दूसरा वन बाई टू, बस इनके हर बराबर कर देने हैं। तो बच्चों इसका हर फोर है, इसका क्या है, टू है। तो जो इसका हर है उसी गिनती को पकड़ करके ऊपर वाले में ऊपर नीचे गुणा करोगे तो बच्चों ये हो जाएगा दो बटा आठ। और जो हर ऊपर वाली भिन्न का है उसको पकड़ के इसमें ऊपर नीचे गुणा करोगे तो ये फाइनल में आपका हो जाएगा चार बटा आठ। ठीक है, इतना हो गया। <clears throat> अब आप दोनों का हर देखो, हर मत देखो, अंश देखो, इसमें दो है इसमें चार है ना। तो बच्चा ये देखो कि दो और चार के मध्य में क्या तीन परिमेय संख्याएं तुम लिख सकते हो? दो और चार के बीच में अगर सीधा सीधा देखा जाए मोटा मोटा तो तीन एक ही संख्या आ रही, दो नहीं आ रही ना। तो अब हम इसमें दो और चार के बीच में गैप बढ़ाएंगे। मतलब गैप बढ़ाने का मतलब कैसे करेंगे, देखो अगर इसमें हम दो से गुणा कर दें, इसमें भी दो से कर दें तो क्या हो जाएगा, ये देखो चार हो जाएगा बच्चा, ये चार दो से करोगे आठ हो जाएगा। क्या इनके मध्य तीन संख्या बन रही है? हम्म, क्या इनके मध्य तीन संख्या बन रही कि नहीं बन रही है? चार और आठ के बीच में देखो पाँच छः सात, तीन बन रही ना। यानी हम क्या करेंगे, इनमें ऊपर नीचे क्या करेंगे बच्चा, दो से गुणा कर देंगे। किससे? दो से गुणा कर देंगे, ये सब में, इसमें भी दो से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। मतलब आप समझ रहे हो कि नहीं? आ, इसे आप नीचे भी कर सकते थे अलग स्टेप में भी, लेकिन मैं एक में कर दे रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से क्या बनेगा आपका, अब ये, अब ये आपका बन जाएगा चार बटा सोलह और ये बन जाएगा आठ बटा सोलह। अब हमें जो संख्याएं निकालनी है मुख्य इन दोनों के बीच में निकालनी है, बाकी और से कोई मतलब नहीं है। तो अब हम नीचे लिखेंगे अतः, अतः चार बटा सोलह व या फिर और लिख दो आठ बटा सोलह के मध्य, मध्य दस परिमेय संख्याएं। ठीक है, इतना आप लिखोगे। इतना लिखने के बाद क्या करोगे बच्चा, देखो उधर साइड तो कम जगह है, मुझे इसी में एडजस्ट करनी है तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है। आप सबसे पहले ये चार बटा सोलह लिखोगे और आपको तीने परिमेय संख्या लिखना है ना, तो ये आठ बटा सोलह थोड़ा गैप करके लिख देना, ठीक है। अब बीच में देखो चार के बाद क्या आता है, पाँच बटा सोलह आएगा, छः बटा सोलह आएगा और ये सात बटा सोलह आएगा। ये आपके आंसर हो गए तीन संख्या, बस इतना निकालना था, है ना। नीचे नहीं दिख रहा तो मैं दिखा देता हूँ, डोंट वरी. चलो तो बच्चों आपको ये वीडियो कैसे लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और हाँ अगर अपने दोस्तों को इसे आप शेयर नहीं किए हो तो शेयर कर देना। यहाँ पे देखो सत्रह सात बटा सोलह लिखा है भाई, चार बटा सोलह के बाद पाँच बटा सोलह, छः बटा सोलह और सात बटा सोलह, ठीक है, हो गया क्लियर। तो मिलेंगे फिर अगले वीडियो में बच्चों, इसे दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। जय हिंद साथियों।